नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। एक और महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ मैं आपकी सेवा में प्रस्तुत हूँ। आप देखते हैं कि विद्यालय में बहुत सारे सामान ऐसा होता है जो nilami के लायक होता है, जिनका हमारे विद्यालय में कोई उपयोग नहीं होता। हमारे विद्यालय में पड़ा रहता है तो उससे अच्छा है कि हम उसकी nilami कर देते हैं। उस nilami की प्रक्रिया, संपूर्ण प्रक्रिया क्या है, यह हम इस वीडियो के माध्यम से एक एक पॉइंट वाइज उसको डिटेल से देखते हैं कि nilami की प्रक्रिया किस प्रकार पूर्ण की जाती है। तो आप देख सकते हैं एक पीडीएफ है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप इसको डाउनलोड करके देख सकते हैं। सबसे पहले आप देखेंगे कि nilami प्रक्रिया के चरण क्या-क्या हैं। क्रम संख्या एक में विवरण है एस आर पाँच तैयार करना। अगर हमें किसी सामान का, विद्यालय के सामान का अगर हमें nilami की प्रक्रिया करनी है तो हमें एस आर पाँच तैयार करना होगा। एस आर पाँच में क्या होता है, जो anupyogi सामान होता है उसकी सूची तैयार की जाती है और वहाँ का विद्यालय का संस्था प्रधान, पुस्तकालय प्रभारी, भंडार प्रभारी के हस्ताक्षर होंगे, क्योंकि जो नकारा सामान होता है वह मुख्यतः पुस्तकों का होता है या भंडार का होता है, तो संबंधित प्रभारी के वहाँ पर साइन होंगे। अगर प्रयोगशाला का, लाइब्रेरी का सामान है तो लाइब्रेरी प्रभारी के साइन होंगे। अब देखिए निरीक्षण या सर्वेक्षण समिति का गठन। सामान बेचने से पहले हमें यह तय करना होता है कि यह सामान नकारा है अथवा नहीं है। इसके लिए हमें एक समिति का गठन करना होगा। समिति के गठन में अगर 10 लाख तक के पुस्तक मूल्य हेतु 10 लाख अगर पुस्तक का मूल्य है तो उसके लिए समिति के सदस्य कौन-कौन होंगे? संस्था प्रधान होंगे, कनिष्ठ लेखाकार होंगे, सहायक लेखाधिकारी ग्रेड सेकंड के हो सकते हैं, सहायक लेखाधिकारी ग्रेड फर्स्ट के हो सकते हैं और विषय विशेषज्ञ प्रकृति के अनुसार सामान की जो प्रकृति होगी उसके अनुसार हम विषय विशेषज्ञों को उसमें शामिल कर लेंगे। और कंप्यूटर से संबंधित है तो कंप्यूटर प्रभारी को उसमें शामिल कर लिया जाएगा। यह सब चीज़ें एस आर पाँच में अंकित सामान के निरीक्षण उपरांत उक्त समिति अपनी रिपोर्ट एस आर में प्रस्तुत करेगी। एस आर फाइव, फाइव में वो रिपोर्ट समिति प्रस्तुत करेगी कि विद्यालय में कौन-कौन सा सामान नकारा है और कौन-कौन सा सामान उपयोगी है। इसके अलावा हमें आरक्षित मूल्य का निर्धारण करना होता है। आरक्षित मूल्य का मतलब जो कम से कम कीमत होती है उस सामान को बेचने की, उसका निर्धारण करना होता है। यह निर्भर करेगा कि वह पुस्तक है, लोहे का आइटम है, प्लास्टिक का आइटम है या अन्य सामान है, उसकी हम न्यूनतम मूल्य समिति के द्वारा हम उसका निर्धारण कर सकते हैं। anupyogi घोषित करने का आदेश जारी करना। अगर हमने समिति का गठन कर लिया, समिति ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत कर दी, तो हमें उसका घोषणा पत्र जो आदेश होते हैं कि यह सामान anupyogi है वो जारी करना होगा।
यह मुख्य मुख्य बातें मैं आपको बता देता हूँ। विस्तार से देखने के लिए आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना और इसको विशेष रूप से आराम आराम से पढ़ लेना, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। अगर दो लाख तक पुस्तक का मूल्य है तो उसके सदस्य कौन कौन होंगे? समिति के संस्था प्रधान, कनिष्ठ लेखाकार, एलसीडी और सहायक लेखाधिकारी, कोषाधिकारी हो सकते हैं। दो लाख से और दस लाख के बीच में अगर सामान की कीमत है तो संस्था प्रधान समिति के सदस्य होंगे, सहायक लेखाधिकारी सेकंड ग्रेड के, फर्स्ट ग्रेड के और कोषाधिकारी, उप कोषाधिकारी जो न्यूनतम कनिष्ठ लेखाकारी का पद हो वो इसके सदस्य होंगे। रद्दी कागज हेतु संस्था प्रधान और कनिष्ठ लेखा का लेखाकार, सहायक लेखाधिकारी के ही हो सकते हैं। nilami का प्रचार, nilami करने से पूर्व हमें उसका प्रचार भी करना होता है। अगर पुस्तक मूल्य की राशि पचास हज़ार तक है तो हमें सात दिन का समय मिलता है। और समस्त क्षेत्रीय और खंडीय मुख्यालय में जीएसटी रजिस्टर्ड बोलीदाता, जो भी बोलीदाता होते हैं, न्यूनतम तीन होने चाहिए। और पुस्तक का मूल्य पचास हज़ार से ढाई लाख तक है तो दस दिन का समय दिया जाता है। और पुस्तक का मूल्य ढाई लाख रुपए से दस लाख तक है तो पंद्रह दिन का समय होता है nilami के प्रचार के लिए। इसके अलावा बयाना या अमानत राशि, न्यूनतम हमको अमानत राशि पाँच सौ रुपये लेनी होती है जो पुस्तक मूल्य का दो प्रतिशत होती है, और अधिकतम हम पचास हज़ार रुपये अमानत राशि के रूप में हम ले सकते हैं। विक्रय लेखा समिति एस आर सात, एस आर सात nilami के दिन तैयार किया जाएगा। जिस दिन हमारी nilami होगी सामान की उस दिन तैयार किया जाएगा। इस पर जो व्यय समिति के सदस्यों के हस्ताक्षर होंगे, कोषाधिकारी के प्रतिनिधि के अभाव में nilami का कार्य संपन्न नहीं किया जा सकता। विशेष बात है उस दिन कोषाधिकारी या उप कोषाधिकारी होना चाहिए, क्योंकि हमें nilami करनी है, जो कैश प्राप्त होगा वो कोषाधिकारी ही अपने पास रखेगा। जीएसटी सफल बोली दाता द्वारा जमा करवाया जाएगा। बोली के द्वारा जो सबसे ज़्यादा बोली लगाएगा हम उसको nilami के द्वारा सामान देंगे और जीएसटी का भुगतान भी उसी के द्वारा ही किया जाएगा। ये पॉइंट नंबर नौ में साफ-साफ लिखा हुआ है। निरीक्षण सर्वेक्षण समिति एवं समिति के सदस्य संख्या में वृद्धि भी की जा सकती है। अगर आपको लगता है कि इसमें सदस्य संख्या ज़्यादा होनी चाहिए तो हम उसकी जो समिति होती है व्ययन समिति, उसके सदस्यों की संख्या को हम बढ़ा भी सकते हैं और जितनी हमारी इच्छा है उतने हम बढ़ा सकते हैं। इस प्रकार जब ये सारा कार्य पूर्ण हो जाएगा तो हम इसका पूर, पूरा रिकॉर्ड रखेंगे और nilami की जो प्रक्रिया है इसको चरणबद्ध तरीके से हम कंप्लीट कर लेंगे। और हमारे इस प्रकार हमारे विद्यालय का जो नकारा सामान था हमारे विद्यालय से जा चुका है और उसके एवज में, उसके बदले में हमें कुछ राशि प्राप्त हो चुकी है। तो यह nilami की प्रक्रिया के चरण थे। इससे हमें यह फ़ायदा होता है कि विद्यालय में हमें जो नकारा सामान था वह विद्यालय से जा चुका है, धनराशि प्राप्त हो चुकी है और वो सामान जहाँ पर रखा हुआ था जिस कमरे में रखा हुआ था, एक या दो कमरा हमारे लिए उपयोग के लिए खाली भी हो जाते हैं। तो दोस्तों, इस प्रकार आप अपने विद्यालय में nilami की प्रक्रिया का पूर्ण कर सकते हैं। अगर कोई समस्या आती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और मैं आपको यही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा दोस्तों कि बेवजह अपने विद्यालय में जो नकारा anupyogi anupyogi सामान है उसको नहीं रखें। जैसे ही आपको लगता है कि अब हमें नीलाम कर देना चाहिए, आप उस सामान को नीलाम इस प्रक्रिया के द्वारा पूर्ण कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।